Hello everyone, welcome back to Shah Knowledge Bank. स्वागत है आपका एक बार फिर से Shah Knowledge Bank के यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम लोग environment और Biodiversity के जितने भी इंपॉर्टेंट MCQs होंगे, 40 टू 50 MCQs हम लोग इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने जा रहे हैं। कंप्लीट कवरेज होगी सिर्फ और सिर्फ एक वीडियो में आपके JKPSI exam के लिए, ठीक है। तो रिवीजन आप इस वीडियो से कर सकते हैं। आप दिल, कान और दिमाग दोनों खोल के बैठिए यहाँ पे। दिल आप लोग बाद में खोलिएगा, एग्जाम के बाद कहीं भी जहाँ पे लगाना होगा आपने वहाँ लगा लीजिए दिल। बट फिलहाल अब इस वीडियो में आप लोगों ने सिर्फ और सिर्फ दिमाग का यूज़ करना है और कानों का यूज़ करना है। कान खोल के अच्छे से सुनिए, ईयरफोन्स लगा लोगे तो आपके लिए बेस्ट रहेगा। सिर्फ और सिर्फ सुनते रहिए और याद करिए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको पता ही है, history की हमारी क्लास आती है डेली शाम 5 बजे, Art & Culture की 7 बजे और साइंस एंड टेक की 9 बजे। ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग ये लेक्चर भी ज़रूर अटेंड करिए, ठीक है। और उसके बाद अपना ये पीडीएफ हर एक लेक्चर की आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगी, या वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। जितने भी लेक्चर हमारे आज तक हुए हैं सभी की पीडीएफ हमने वहाँ पे अपलोड कर रखी है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। ऐसा नहीं है कि दो तीन पीडीएफ्स देंगे हम आपको डेमो के लिए, fourth, third and fourth PDFs के लिए हम आपको बोलें सर इतना पेमेंट करो तो ही आपको पीडीएफ्स मिलेंगे। ये सिस्टम हमारे यहाँ नहीं है। स्टार्टिंग डे वन से हम लोग free lecture and free PDF provide कर रहे हैं, तो डे लास्ट तक भी आपको फ्री ही मिलेगा सब कुछ। ऑलराइट, तो चलिए स्टार्ट करते हैं with question first. Mahendragiri hills ecosystem is situated in which state? ठीक है, महेंद्रगिरी हिल सिस्टम जो है ये कौन सी स्टेट में सिचुएटेड है? महाराष्ट्र, उड़ीसा, मध्य प्रदेश या आसाम? तो ये कौन सी स्टेट में है? That is in Odisha. Mahendragiri hill ecosystem याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिए, which is the first known species to be capable of both increasing and decreasing its brain size? ये कौन सी स्पीशीज है जो अपने साइज को बढ़ा भी सकती है, घटा भी सकती है? किसके साइज को? That is brain का साइज। तो ये कौन सा ही स्पीशीज है आप मुझे बताइए। Options are Indian jumping ant, lion tailed macaque, great Indian bustard, olive ridley turtle. तो ये है हमारा option A is the correct answer, Indian jumping ant. ये क्या है? ऐसी स्पीशीज है इंडिया की, पहली स्पीशीज है जो अपने दिमाग के साइज को बढ़ा भी लेती है और घटा भी लेती है। नेक्स्ट देखिए, which is the smallest of all living rhinoceros and the only Asian rhinoceros with two horns? ठीक है, इनमें से कौन सी जगह पे पाए जाते हैं स्मॉलेस्ट ऑल लिविंग राइनोसोर्स और ओनली एशियन राइनोसोर्स हैं जो दो हॉर्न हैं, जिनको दो सींग हैं? Options are Sumatra rhino, Malaysian rhino, Assam rhino या जावन राइनो। तो ये है ऑप्शन ई, सुमत्रा राइनोस। ठीक है, next, which is the deepest ocean trench on the earth? Ocean trench, deepest ocean trench कौन सा है धरती पे? ये आपको पता ही होगा। Mole hole, Mariana trench, Brownson deep या फैक्टोरियन डीप। तो that is option B is the correct answer, Mariana trench. ठीक है, What is Tasmanian devil? ठीक है, तस्मानियन डेविल क्या है जो अभी न्यूज़ में था रिसेंटली। एक मालवेयर है, एक क्रिप्टो करेंसी है, वाइल्ड एनिमल है या सबमरीन है। ये आप लोगों को ऑप्शंस देख के ही समझ जाना चाहिए। हम लोग कंप्यूटर तो पढ़ नहीं रहे जो मालवेयर का पढ़ेंगे, इकॉनमी की बात तो चल नहीं जो हम लोग क्रिप्टो करेंसी पढ़ेंगे, सबमरीन हम पढ़ेंगे नहीं जो हमारी Defence या फिर नेवी की बात चल रही है। तो हमारे पास सीधा ऑड वन आउट वाला ऑप्शन लगा के भी हम लोग यहाँ पे आंसर दे सकते हैं, that is wild animal. Next, what is E D N A analysis? ठीक है, डीएनए एनालिसिस तो सुना होगा आपने। ई डी एन ए एनालिसिस क्या है जो यूज होता है पेस्ट कंट्रोल में, बताइए। Ecological DNA, environment environmental DNA, etymological DNA या एंडेमिक डीएनए। तो ये है हमारे पास एनवायरमेंटल डीएनए। ऑलराइट, नेक्स्ट देखिए क्रेसिला वॉल्यूप, ठीक है, a rare organism spotted in Kerala belongs to which category of species. Crassula volute जो है, जो रेयर ऑर्गेनिज्म हमने केरला में स्पॉट किया है, वो कौन सी कैटेगरी में बिलोंग करती है? स्पाइडर, टर्टल, स्नेक या फ्रॉग? तो ये है ऑप्शन ए, स्पाइडर। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, which Indian city was adjudged the second most polluted city of the top 50 most polluted cities in the world. तो दुनिया की सबसे 50 मोस्ट पॉपुलेटेड सिटीज हैं उनमें से सेकंड नंबर पे हमारी इंडिया की सोसाइटी सिटी है, वो कौन सी है? गाजियाबाद, कानपुर, गुड़गांव या फिर दिल्ली। तो ये है हमारे पास ऑप्शन ए, गाजियाबाद। याद रखिएगा option A, that is Ghaziabad. Which is the first major city in India to release climate action plan? ठीक है, कौन सी पहली सिटी है हमारी इंडिया की जिसने क्लाइमेट एक्शन प्लान को रिलीज किया है? मुंबई, न्यू दिल्ली, कोची या अहमदाबाद? ये आप लोग आइडिया ही लगा सकते थे, दैट इज मुंबई। ठीक है, next, national research centre on yak NRCY is located in which of the following state? ठीक है, national research centre on yak, Ladakh, Arunachal Pradesh, Sikkim या उत्तराखंड। तो ये हमारा कहाँ पे है? That is in Arunachal Pradesh. ठीक है, Arunachal Pradesh. What is the theme? Theme क्या थी टाइगर रिलीज जो हमने कब की थी? Second October across 51 tiger reserves in India. तो Amrit Bharat, India for tigers, a rally on wheels या फिर आत्मनिर्भर टाइगर्स, टाइगर ऑन व्हील्स। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? That is option B, tigers for India, a rally on wheels.
Next, which Indian state और UT has announced 10 point winter action plan? ठीक है, दिल्ली, बिहार, वेस्ट बंगाल या पंजाब? तो ये किया था दिल्ली ने, न्यू दिल्ली ने ये अनाउंस किया है 10 point winter action plan. Option A is the correct answer. ठीक है, green war room and green app are the initiatives of which of the following Indian state और यूटी? बिहार, न्यू दिल्ली, केरला या Assam? Green war room and green app कौन सी स्टेट का इनिशिएटिव है, किस स्टेट ने ऐप बनाई है ग्रीन ऐप, जिसमें क्या है आपके ओला उबर ये सब छोड़ के आप लोग ई रिक्शा करिए, ई रिक्शा नहीं, हम ई रिक्शा भी कर सकते हैं और प्लस अपने पास इलेक्ट्रिक साइकिल्स हैं वहाँ पे, वो जाके आप ले सकते हैं ग्रीन ऐप के थ्रू। तो कौन सी स्टेट का था ये या यूटी का था? बिहार, दिल्ली, केरला या असम? तो ये है new Delhi. Option B is the correct answer, इसका इनिशिएटिव था ये। Which place in India is known to have all three species of crocodiles? कौन सी जगह है जहां पे क्रोकोडाइल की तीनों स्पीशीज पाई जाती हैं? केंद्रपारा, कोची, कन्नूर या कोणार्क? तो that is option A, Kendrapara में क्रोकोडाइल्स की तीनों स्पीशीज पाई जाती हैं। Next, the Odisha forest department proposed to fit radio collars, ठीक है, रेडियो कॉलर्स फिट करने की बात कर रही है कौन से एनिमल पे, ताकि हम एलिमिनेट कर सकें ह्यूमन कन्फ्लिक्ट्स। तो अब क्या है, जो एलिफेंट्स, हाँ एलिफेंट्स जो हैं वो क्या होता है, रोड्स के बीच में आ जाती हैं, जिससे क्या है इंसान डर जाते हैं, या या तो कभी-कभी हाथी डर जाते हैं और वो बेचारे इधर उधर जाके गिर के कहीं उनकी डेथ्स हो जाती हैं। तो ये हमने एलिफेंट्स के लिए किया गया है रेडियो कॉलर्स। ठीक है, option B is the correct answer. The Panchmitra concoction, ठीक है, ये क्या है? The Panchmitra concoction is associated with climate change, infrastructure development, port construction, bilateral relation between India and Bhutan. तो ये ऑप्शन इजी था अपने पास, option A is the correct answer, that is climate change के रिलेटेड है पंचमित्र कॉन्कोशन। ठीक है, as per recent NASA study climate change, which crop is set to see growth of 17% due to climate change? NASA की एक स्टडी थी क्लाइमेट चेंज पे, उसके अकॉर्डिंग कौन सी क्रॉप को है जो 17% ग्रो मिलेगी क्लाइमेट चेंज की वजह से? Options are rice, wheat, maize या कॉटन। तो ये है option B, that is wheat. Wheat जो है 17% राइज करेगा due to climate change. Next देखिए, Buxa tiger reserve recently seen in news is located in which of the following state और यूनियन टेरिटरी? भूसा टाइगर रिजर्व है वो कहाँ पे है? वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, बिहार या मेघालय? तो ये कहाँ सिचुएटेड है? That is in West Bengal. Buxa tiger reserve. Alright, where is Najafgarh झील लोकेटेड? नजफगढ़ झील जो है वो कहाँ लोकेटेड है, जो अभी रिसेंटली न्यूज़ में थी? चेन्नई, भुवनेश्वर, कोलकाता या दिल्ली? तो इसका करेक्ट आंसर है that is option D, Delhi. Najafgarh झील जो है ये दिल्ली में है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फेलिस सिल्वेस्ट्रिस ऑर्नेट, ठीक है, Felis silvestris ornate is a scientific name of which animal spotted for the first time in Madhya Pradesh. ये कौन सा एनिमल है इनमें से जो स्पॉट किया गया है मध्य प्रदेश के पन्ना टाइगर रिजर्व में, ठीक है। साइंटिफिक नाम क्या है इसका? फेलिस सिल्वेस्ट्रिस ऑर्नेट। तो अब इनमें से नाम बताइए कौन से जानवर का ये साइंटिफिक नाम है। Indian desert cat, owl headed snake, toad headed agama या फिर मगर क्रोकोडाइल। तो ये किसका साइंटिफिक नाम है? That is option A, Indian desert cat का, ठीक है, जो कि कहाँ पाएगी? पन्ना टाइगर रिजर्व, कहाँ? इन मध्य प्रदेश, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which institution release the climate of India during 2020? ठीक है, किसने ये रिपोर्ट रिलीज की थी climate of India during 2021? NABARD, India meteorological department, NITI Aayog या एनवायरमेंट मिनिस्ट्री। तो ये किसने रिलीज की थी हमारे पास? IMD, that is Indian meteorological department. Option B is the correct answer, ठीक है। Next, which newly discovered species has been named after pandemic? ये कौन सी स्पीशीज है जिसका हमने नाम पेंडेमिक के बाद रखा है? आ, क्या नाम है इसका? हम्बेट्रियम कोविडम, ठीक है, हम्बेटियम कोविडम। तो ये कौन सा है इनमें से species? Snake, flatworm, house rat या फिर हाउस फ्लाई। तो ये है हमारे पास फ्लैट वॉर्म, ठीक है, फ्लैट वॉर्म का हमने आफ्टर पेंडेम पेंडेमिक नाम रखा हुआ है हम्बर्टियम कोविडम, ठीक है, क्या? फ्लैट वॉर्म, याद रखिएगा। Which state or UT has released India's first citizen driven state level bird atlas? ठीक है, सिटीजन ड्रिवन बर्ड एटलस कौन सी स्टेट ने रिलीज की है? केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु या ओडिशा? तो that is Kerala. Option A is the correct answer. Next देखिए, ग्रेट बैरियर रीफ, ठीक है, world's largest coral reef system जो है वो कौन सी कंट्री में है? तो दैट इज इन ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर भी ही ऑस्ट्रेलिया है, ये तो सबको पता ही होगा, ठीक। नेक्स्ट देखिए, खजीदिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सेंचुरी, ठीक है, ये न्यू रामसर साइट है, कौन सी स्टेट में है? इसको अभी न्यू रामसर साइट में ऐड किया गया है। ये लोकेट कौन सी स्टेट या यूटी में करती है? हरियाणा, बिहार, गुजरात या उत्तराखंड? तो ये कौन सी स्टेट में पाया जाता है? दैट इज गुजरात में है खिजीदिया वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसको अभी रामसर साइट का ओहदा मिला है, ठीक है, कहाँ पे? गुजरात में, याद रखिएगा ये।
वाइट चीक्ड मकैक, ठीक है, white cheeked macaque a new mammal species in the country has been discovered in which country, which state? कौन सी स्टेट में चीक्ड मकैक जो है न्यू मैमल स्पीशीज पाई गई है हमारे देश में? उत्तराखंड, आसाम, अरुणाचल प्रदेश या सिक्किम? बहुत आसान आंसर है, तो इसका आंसर है दैट इज अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, अरुणाचल प्रदेश। लास्ट क्वेश्चन देखिए इस सीरीज का, केरेवास, ठीक है, Kerewas are fertile alluvial soil deposit found in which state और यूटी? ये कौन सी यूटी या स्टेट में पाई जाती है केरेवास? केरेवास एक एलुवियल सॉइल है जिस पे हम लोग क्या केसर को उगाते हैं, केसर, केसर दैट इज सेफ्रॉन। ठीक है, तो ये कौन सी स्टेट में पाई जाती है? उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, जम्मू एंड कश्मीर या बिहार? तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? That is option C, Jammu and Kashmir. तो ये थी हमारी environment एंड Biodiversity के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। होप सो आपको ये हेल्पफुल रहेंगे। ये वन शॉट सीरीज़ थी, हमने कंप्लीट कवरेज रखी थी JKPSI की मद्देनज़र रखते हुए। अगर आपको पसंद आई ये वीडियो तो लाइक कीजिएगा, अगर पसंद ना आई तो डिसलाइक करके हमें ज़रूर बताइएगा कि आपको क्यों पसंद नहीं आई। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो सेशन में। Till then God bless you, keep learning, keep sharing.